तो प्यारे बच्चों, आज हम डिस्कस करेंगे DOE की तरफ से प्रोवाइड किए गए मिशन मैथमेटिक्स class 10th के लिए वर्कशीट को, जो कि 12/7/2023 डेट के लिए है दोनों मीडियम में। इससे पहले क्वेश्चन ऑफ the day की वर्कशीट का सॉल्यूशन अपलोड है, अगर आपने नहीं देखा तो कमेंट में लिंक मिल जाएगी, देख लो। चैप्टर 2 स्टार्ट है बहुपद, पॉलिनोमियल्स। ठीक है, यहाँ पर एग्जाम्पल दिया हुआ है, एक व्यंजक बहुपद कहलाता है जब उसके सभी घातांक पूर्ण संख्या हो, होल नंबर हो। मतलब जो चर है, चर की घात यानी वेरिएबल्स बोलते हैं उसको, उसकी घात होल नंबर यानी कि पूर्ण संख्या, मतलब 0 1 2 3 4 ऐसे होनी चाहिए। ठीक है, उदाहरण देखो, यहाँ पर लिखा है x की पावर 2, तो 2 होल नंबर हो गया, x की पावर 1 है, होल नंबर है, तो ये बहुपद है। इसी प्रकार दूसरे में x की पावर 2 है, y की पावर 4 है, z की पावर 3 है, ये भी होल नंबर है, पूर्ण संख्या, ये भी बहुपद है। ठीक है, तीसरे में x की पावर 3 है, x की पावर 1 है, ये भी बहुपद है। इसमें z की पावर 5, z की पावर 3, z की पावर 2, ये भी बहुपद है। जो बहुपद नहीं है उनके उदाहरण है, वेरिएबल यानी कि चर की घात माइनस में नहीं होनी चाहिए, नेगेटिव नहीं होनी चाहिए। तो यहाँ पर x -2 है पावर में, तो ये नहीं है। दूसरी बात, बटे में भी नहीं होना चाहिए, तो यहाँ पर 3 बटे में z है, ठीक है, तो इसलिए ये भी नहीं है, क्योंकि z ऊपर जाएगा ना तो z की पावर -1 हो जाएगी। चर रूट में भी नहीं होना चाहिए, यानी वेरिएबल्स रूट में भी नहीं होने चाहिए, तो ये रूट में है x, इसलिए ये भी नहीं है। और पावर फ्रैक्शन यानी बटे में नहीं होना चाहिए, तो ये भी बटे में हो गया यहाँ पर, तो इसलिए ये भी नहीं है। समझ गए? बाकी आप देख लेना, एग्जाम्पल मैंने ऐसे समझा दिया। क्वेश्चन पे आ जाओ सीधा। क्वेश्चन है, बहुपद 5x² plus 3x minus 6 के लिए a, b और c का मान ज्ञात कीजिए। तो इसका जो रूप होता है, ध्यान रखना, ax² plus bx plus c, ठीक है, ये इसका रूप होता है। क्लियर है? अब यहाँ पर देखो, x² पर x² है, a पर क्या मिला 5, तो a का मान आ गया 5।
एक्स पर एक्स है, बी पर क्या मिला 3, तो बी का मान आ गया 3। सी पर क्या है -6 है, तो -6 इसका आंसर हो गया। ए 5 है, बी 3 है और सी -6 है। ठीक है, ये हिंदी मीडियम में आंसर हो जाएगा। इंग्लिश में भी देख लो एक बार। तो एग्जाम्पल सेम है पॉलिनोमियल्स के, पहचानना सेम है, ये आप देख लेना। ठीक है, क्वेश्चन पे आ जाओ सीधा। यहाँ पर लिखा है find the values of a, b and c for the equations 5x² plus 3x minus 6। तो देखो ये ए एक्स स्क्वायर होता है plus b x plus c, तो ए पर क्या मिल रहा है आपको, ए पर है 5, बी पर 3 है, सी पर -6 है। ठीक है, देखो एक्स स्क्वायर को हटा दो, ए पर 5 आ गया, एक्स हटा दो, बी पर 3 है, सी पर -6 है, तो ये आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, इसी के साथ ये वर्कशीट कंप्लीट हो जाएगी। कहीं पर भी डाउट है तो कमेंट कर सकते हो। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you for watching this video and take care.